नमस्कार आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सिक्षा सबकों में जिसमें हम माध्यमे कक्षा हाई स्कूल एनाई उएस का व्यवसाय अध्यान विशय पढ़ रहे हैं जो इस विशय के अंतरगत जो पाठिक्रम तीन है सेवा छेत्र जिसके की अंतरगत व्य पार की जो सहय क्रियाएं होती हैं उसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं हमने जो पिछला जो चैप्टर पड़ा जो पाठ पड़ा वो पांच नमबर का पाठा जिसका की शीशक था परिवहन सेवाएं आज हम उससे आगे बढ़ रहे हैं आज हम पार छे शुरू करेंगे जिसका की शीशक है भंडारन सेवाएं तो आईए जानते हैं इसके बारे में उससे पहले फिर आपसे एक बार अनुरोध है कि ये जो वीडियो है ये आप अपने उन दोस्तों साथियों के साथ उन परिच्चतों के साथ ज़रू शेयर करें जो की व्यवसाय अध्धन विश कुस्तों का उपएयोग करते हैं जैसे अभी आप स्क्रिन पर देख पा रहे हैं चावल हैं इसको हम लोग खाने में यूज करते हैं आप हम लोग जानते हैं कि जो अनाज होते हैं यह पूरे साल तो पैदा होते नहीं हैं लेकिन हम इनकी रोज जरुवत होती है इसकी आवशक्ता हमको बिल्कुल क्योंकि ये मूल भूत आवशक्ताओं में आते हैं तो इनकी हमें जरुवत रोज ही पड़ती है तो फिर किस तरीके से जो अन्य दाता है या किसान है वो हमको इन अनाजों की निरंतर आपूर्थी करते रहता है ये कैसे कर पाते हैं जो किसान होते हैं वो लोग इसको इसकी जो आपूर्थी है वो पूरे साल भर बनाए रखते हैं इसके पीछे क्या तकनिकी काम करें आप लोग सोचते ही होंगे कि वो किसी न किसी जगह पर इसको स्टोर करते होंगे और जब हमें आवश्क्ता पड़ती है तो हमें आपरती करते हैं आप बिल्कुल साही सोच रहे हैं जो ये चावल है और जो गेहूं है इनका उत्पादन एक विशेश मौसम में और एक विशेश छेत्र में होता है सारी जगह पर ये नहीं उत्पन होते हैं तो इसलिए इन अनाजों का उचेट तरीक से संगरहन आवश्शक होता है यह आप देख पा रहे हैं कि एक जगह पर ये सारे अनाज संगरहित हैं, यह जो जगह है जहां पर यह सारे संगरहित हैं, बोरियों में रखे गये हैं, यह आप देख सकते हैं कि टीन की एक छथ पढ़ी ही है, इसके नीचे सब रखे गये हैं, इनके वेंटिलेशन का भी इंतजाम है, हावा के लिए और रोश्नी के लिए इसमें परियाबत विवस्था की गई है तो इस जगे को बोलते हैं भंडार ग्रह और जो बड़ी मात्रा में बहुत बड़ी मात्रा में आप देख रहे हैं कई बोरियों में चावल या गेहुं जो भी होंगे वो रखे वे हैं तो इस जो ग्रिया है इस प्रकार से संगरहीत रखने की बहुत बड़ी मात्रा में उसको भंडारण कहते है तो भंडारण का अर्थ क्या होता है अब जानते हैं कच्छे माल तथा तयार माल दोनों को संगरहन की आवशकता पढ़ती है बिल्कुल कच्छे माल को भी पढ़ती है और तयार माल को भी पढ़ती है दोनों ही जो चीजे होती है दोनों ही वस्तुएं या सेवाएं होती है जो तयार हो या फिर जो उनके लिए कच्चा माल हो उन दोनों को लिए ही संग्रहन की आवशकता उनको पढ़ती है वस्तु के उत्पादन से लेकर खपत तक उसके समुचित संगरण के आवशक्ता होती है मतलब जब वस्तू बनाए जा रही है और जब तक कि उसको लोग consume नहीं कर लेते उसकी खपत नहीं हो जाती तब तक उसके जो संगरण के आवशक्ता होती है आप लोग अपने घरों में भी छोटी छोटी मात्रा में बहुत सारी वस्तू का संगरण करते हैं लेकिन आप छोटी मात्रा में करते हैं जो पादक होते हैं वो बहुत बड़ी मात्रा में इन चीजों का storage या इन चीज़ों का संगरण करते हैं तो जो बड़ी मात्रा में जो संगरण होता है वो भंडारण कहलाता है इसके पश्चात है जब संगरण बड़ी मात्रा में और सही विदी से बड़ी मात्रा में भी हो और सही विदी से भी हो तो यह पूरी प्रोसस होती है, इसको भंडारन के नाम से जाना जाता है, भंडारन जहां करते हैं, जैसे मैंने आपको पिछले उसमें बताया था, उसको भंडार ग्रह की देखवाल करने के लिए आत्मी रखा जाता है, उसको भंडार ग्रह देखवाल अधिकारी, भंडार ग होता है कि वो जो भंडार में रखी गई जो वस्तू है या जो माल है उसकी सुरक्षा निश्चित करें वो किसी प्रकार से उसमें किस तरह किसी खराबी नहीं आने चाहिए उसकी छती नहीं होने चाहिए यह आप एक भंडार का दिश्य देख पा रहे हैं यह घास के गोले इनको वस्तू को रखा गया है बहुत सारे डिबो को रखा गया है तो यह आप समझ रहे होंगे कि यह एक एक ऐसी जगह पर है जो कि बहुत आधुनिक तकनीकी का उप्यों करके इसको रखा गया है सबके बीच में एक समुचित दूरी बनाके रखी गई है और जगह का यू बुचित तरीके से संगरहन क्या कहलाता है और इनको और इसके मात्यम से हम आवश्रक्तानुसार उन्हें उपलब्ध करवा सकते हैं जो वस्तूएं होती है वस्तूओं का उनके उत्पादन अथ्वा खरीद के समय से लेकर उनकी विक्री अथ्वा वास्तविक प्योग के सम अत्वा परिक्षण करना क्या कहलाता है भंडारन कहलाता है बड़ी मात्रा में रखते हैं और साथ-साथ उसका परिरक्षण भी करते हैं तो भंडारन की आवश्यक्ता क्या होती है अब हम सोच सकते हैं कि भंडारन आवश्यक्यों है तो कुछ यह तो आप समझ ही गया है कि क् बिन्दों को जान लेते हैं सबसे पहला कारण है मौसंमी उत्पादन आब हमने बात की जो गेहूं और चावल है वो हर मौसं में तो पैदा होते नहीं है तो इस पकार से अनेक ऐसे उत्पाद हैं, जो कि मौसंमी उत्पाद होते हैं जिनके की इस लिए उत्पादों के शրवरती है, ताकि वो आवशकता अनुसर काम हा पाए and पूर्ती की जा सके, वो भोकता है, उनको, एक देखे पा रहे हैं आपने धर्ष जो की एक cold storage का, जो की जिसके अंदर की ठंडा किया जाता है, एसा एक स्टोरेज है जहांपे कि ठंडा करने के लिए एसी बगरा लगे वे हैं और इसमें सबजीयों आदी जो सबजी अफल हैं जो किसी उत्पाद होते हैं उनको रखा जाता है ताकि यह ठंडा इसलिए कि आया था ताकि वो लोग वो खराब नहों सड़े ना मौसमी मांग अब मौसमी मांग क्या होती है कि जैसे कुछ कुछ चीजों का उत्पादन मौसम के हिसाब से होता है लेकिन कुछ चीजों की जरुवत हमको मौसम के हिसाब से पढ़ती है या उनकी मांग मौसम के हिसाब से होती है जैसे सरदियों में आपको उनी वस्तर के आवशक्ता पढ हो रहा है जो माल उत्पन हो रहा है मांग से अधिक जो माल है उसको हम स्टोर कर देंगे और जब उसकी मांग आएगी तब उसको निकाल के बेज देंगे तब उसको अपलग्द करा देंगे ऐसे ही अगला है बड़े पेमाने पर उत्पादन जो बड़ी बड़ी और दोगी की गाईयां होती हैं, वो छोटी मात्रा मद उत्पादन करती नहीं है, वो बड़ी पेमाने पुत्पादन करती हैं, जिससे कि उनकी लागत कम से कम आई, तो जब बड़े पेमाने पुत्पादन होता है, तो आप आगे पढ़ें ग्यारत सास्त में, कि बड़े पेमाने पुत्प उत्पादन तो कर दिया, अब आप उसको क्या करेंगे, अब आप उसको भंडार कर देंगे, उसको स्टोरिज में डाल देंगे, ताकि जब इनकी आवशकता पड़े, तो इनकी विक्री की जा सके, तो ये भी स्टोरिज के आवशकता हुई, इसके लिए भंडार आवशक है, फिर तुरंत अपूरती के लिए तो होता क्या है कि जो जो आद्योगिक और कृषि उत्पादन वो दोनों प्रकार के अद्पादन एक विशेष इस्थान पर होता है कि से एक विशेष जगह पर होती है जसे जो किर्षि है वो गाऊंचे है तो गाउं में तो जरूरी ने कि सारा का सारा जो खेती में आप कर रहे हैं वो सारा का सारा गाउं में बिग जाए उसकी खपत वहीं हो जाए तो उनकी खपत पूरे देश में होती है तो आपको क्या है अब आपको जो इस समान जो गाउं में उगा है इसको दूसरे हिस्सु में भेजने की जरुवत होती है तो इन भेजने की प्रकरिया है इसके दौरान इसको कई जगे पे इसका भंडार करना पड़ता है ताकि जो मांग है उसकी पूर्ति की जा सके विभिन फ्रोग तरता है निरंतर निरंतर उत्पाधन तो जैसे हमने कहा कि पढ़े पणाने पर उत्पाधन होता है उसके में निरंतर होता निये तो माल का भंडारन करते हैं ज़रूरी नहीं कि जो कच्चा माल है वो जिस समय बनाएं उसी समय उनको उपलब्द हो जाए तो वो कुछ ना कुछ तीन या चार दिन का या हफते भर का या पंदरा दिन का माल अपने श्टोर में रखते हैं ताकि उससे वो नया जो वस्तू जिसका उत्पादन कर रहे हैं उसका उत्पादन करते रहे हैं उनकी उत्पादन में कुई बहदा उत्पन ना हो उनकी निर्णतरता व्यादित ना हो इसके पश्चात है मूले में स्थाइत तो होता क्या है बाजार में जब वस्तू की उपलब्दता नहीं होती है तो जब सप्लाई कम होती है तो वस्तू की जो कीमते हैं वो बढ़ जाती है और इसके उल्टा अगर वस्तू में ज़्यादा मात्रा में भेज दी जाएं तो उनक का काम करता है你 स्ट्वर एक तरह से बुफर का काम करता है इक पीच में एक एक लेयर प्रोवाइड कराता है जो कि क्या काम करती है पुझ माल बजार में देंगे ताकि उसके जो मुल है उस पर कोई दूस प्रभाव ना पड़े और जब बजार में माल ये समान की कमी हो गई तो आप भंडार से जो माल है उसकी सप्लाई कर देंगे ताकि फिर क्या करेंगे आप मूल्ले को बढ़ने नहीं देंगे पहली समय में मुल्य को कम नी होने देंगे, दूसरे में मुल्य को बढ़ने नी देंगे, तो इस प्रकार से मुल्य में स्थाइत्व प्राप्त किया जा सकता है भंडारण के माध्यम से, अब है जो अगला टॉपिक वो है भंडार ग्रहों के प्रकार, तो भंडार ग्रह है, ब उत्पादक है या निर्माता है जो बना रहा है वस्तु में उसके द्वारा अपने उत्पादों के सन्नक्षण हितु बनाया जाता है मतलब वो निजी उप्योग के लिए होता है उनके निजी उप्योग के लिए होता है इसलिए उसको निजी भंडार ग्रह कहते हैं जैसे एक एक चितर आप देख पा रहे हैं यह वाइन एक वाइन फैक्टरी है जिसमें की वाइन को इन बैरल्स में भरके रखा हुआ है यह बैरल्स कहलाते हैं इसके अंदर जो एलकोहल है यह वाइन है उसको रखा जाता है और इस प्रकार से इसका परिड़क्शन भी किया जाता है मतल यह प्राइवेट स्टोरेज्य है एक निजी भंदार ग्रेगै तो ज्यादा से ज्यादा पास जो उसका उतपादख होगा उस簡ला तो ज्यासे किसान है अगर वह अपना खोट समीब सनीफ सरत मिपनाएगा अपने खेतों के च्राइब बनाएगा ताकि वो जो तयार जो खेती से जो तयार उपज है यहूँ चावल जो भी है उसको रख सके इसी प्रकार से जो कारखाने वाला है जो कुछ का उत्पादन कर रहा है को वस्तू बना रहा है वो अपने कारखाने के संभी पसको बनाएगा ताकि वो वहाँ पर उस ची प्रोवाइट कराता है, जो सारुजिनिक भंडार गरह होता है, उसमें कोई भी आम जनता, मतलब मैं या आप भी, हम लोग जाकर अपना समान रख सकते हैं, ठीक है, जो निजी भंडार गरह था, वो तो किसी का खरीदा हुआ था, या किसी का खुद का बनाया हुआ, किसी का कि किराय पे लिया गया था लेकिन सारुजनिक भंडार ग्रह जो है वो आम जन्ता के उपयोग के लिए होता है उसमें ऐसा कोई नहीं कि किसी के लिए मना किया जाए सब के लिए होता है तो इसमें क्या होता है इसमें किराया देकर किराया देकर कोई भी व्यक्ति अपनी वस्तों का भंडारन कर सकता है आपको एक कुछ किराया देना हुगा अगर आपको उस भंडार ग्रह का उपयोग करना है तो इसमें जो इसका मालिक हो सकता है वो कोई भी व्यक्ति भी हो सकता है कोई साज्यदारी फर्म भी हो सकती है या कंपनी भी इसकी स्वामी हो सकती है साथ-साथ क इसके चलाने के लिए सारवजिनिक भंडार ग्रह की स्थापना के लिए उसको चलाने के लिए सरकार से लाइसेंस लेने की आवश्यक्ता होती है मतलब आपको लाइसेंस लेना पड़ेगा अगर आपको सारवजिनिक भंडार ग्रह स्थापित करना है तो इसके बाद है सरकारी भंडार ग्रह तो सरकारी भंडार ग्रह क्या होते हैं सरकार जो अनाज या जो भी समान बाहर से विदेशों से लाती है या देश में जो किसानों से खरीदती है वो जो अनाज है या जो वस्तुमें हैं वो सब अपने भंडार ग्रह में एकत्रित करती है एकटा करती है संगरहि रहे हैं उसका जो स्वामित और प्रभंदन होता है वो केंद्र यह तो सेंटरल की गौर्णमेंट हो या राज सरकार या सारुजिनिक निगमों या इस्थानी निकायों जो निकाय मतलब जैसे आपके नगरपाली का परिशद है नगर निगम है इनके इनके पास उसका स्वामि प्रविशन आफ इंडिया बोलते हैं उसकी वेबसाइट से लिया गया है तो इसमें आप देख सकते हैं बड़े बड़े जो आप देख पा रहे हैं वरतन क्या कर कि इनको साइलोज बोलते हैं इसमें अनाज इ 제가 ट्रें है इस ठेंज के अंदर समान जो जो अनाज है वो पाता है और इस अनाज को फिर इन साइलोस में इखटा किया जाता है और और इसी को ही फिर साइलोस से जब भेजना होता है तो इसी ट्रेन के मार्जन से वापस भी भेजा जाता है निकाल कर जब भी आवशक्ता पड़ती है तो तो जो सरकारी जो वित्रन प्रणाली है या पी संवसर्कारि और नीजी दोनों प्रकार की कमपनियां उप्योग कर सकती है। सरकारी सिस्टम हैं तो यूद होता ही है। अगर को की प्राईवेट कमपनी चाहे आप या में क्या हैं तो हम भी अपना समान सरकारी भंडार ग्रह में में जमा करा सकते उसके लिए निश्चित तोर पर एक किराया आप लोगों से वसूला जाएगा इसके जो कुछ उधारण है वो है केंद्री भंडारं निगम राजी भंडारं निगम और भारती खाद्य निगम तो मैंने FCI जो बताया था आपको उसका जो फुल फॉर्म होता है वो भारती होता है या उसको मतलब ऐसे छोड़ने सकते हो उसको पकड़ा गया होता है तो यह कहां यूद होते हैं इसका जो भंडार ग्रह होते हैं इनका स्वामित तथ्था प्रबंदन सरकार भी कर सकती है या नीजी एजिंस्यों के पास भी होता है लेकिन इसके लिए भी है कि एक न भंडारंग क्या आता है आयातित वस्तु में वो होती हैं जो किसी दूसरे देश से हमारे देश में आती हैं तो ऐसी वस्तु हैं जो किसी और देश से हमारे देश में आई हैं और जिन पर क्योंकि जब कोई वस्तु आप बाहर से मंगाते हैं तो उस पर आपको एक टैक्स देन या निजी एजेंसियां जिसको भी सरकान ने वो काम दे रखा है वो आपका माल पकड़ लेगी और उसको अपने इस स्टोरेज में इखटा कर देगी रख देगी और इसको तब तक बंधक रखेगी जब तक कि आप उस पर आयात कर चुका नहीं देते हैं इस इधर आपने आय जो देखा है सहकारी समीतियों के वारे में हमने पढ़ा था तो यह जो सहकारी भंडार ग्रहे होते हैं यह सहकारी समीतियों द्वारा चलाये जाते हैं और सहकारी समीतियों में क्या होता है कहीं सारे सदस्य होते हैं जो समान हित में काम करते हैं तो जो सहकारी भंडार ग्रह कि ताकि उनकी जो उत्पाद है जो उनकी वस्तु हैं उनका भंडार हो सके उनका संगरहन किया जा सके तो इसका स्वामित प्रवंत अन्यांतर्ण किसके हाथ में होता है सहकारी समीतियु के हाथ में होता है मैं आपको बताया एक आप यह उधार देख सकते हैं एक सहकारी समीति इसमें क्या होता है समीति के सदस्यों को मित्वेई दर पर मतलब बहुत कम दर पर भंडारण की सुधा ये प्रधान कराते हैं कौन से सहकारी भंडारण करें तो इस प्रकार से आज का जो जो पार्ट है हमने आज के पार्ट का जो जो छटा पार्ट है उसका पहला भाग हमने पढ़ लिया जो दूसरा भाग है मुसको दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे तो धन्यवाद फिर आपसे एक बार वही अनुरोध है कि आप इस वीडियो को अपने ऐसे दोस्तों के शेयर करें जो की व्यवसाय धन विशाय पढ़ रहे हो और वैसे भी अगर वो पढ़ रहे हो तो भी आप उनको उनके साथ शेयर कर सकते हैं घर वैसे सबस्क्राइब मेए उस सिकना चाहते हैं अनके शेयर करें और जो भी आपको इसके समें पrafly प्रेशान Kendall यह को दिक्कत आयी हो इस चपतर में इस पाट में तो आप मेरे शाद और कमेंट्स में आप लिखकर बता सकते हैं धन्यवाद